जो आप पेर अफ टेंजेंट तू अफ रेडियस 5 सेंटीमेटर विच आर इंकलाइन तू इच अदर अट एन एंगल 60 डिग्री यानि एक सर्केल जिसका रेडियस 5 सेंटीमेटर है उस पर हमें दो ऐसी टेंजेंट रो करनी है जिनके बीच में एंगल 60 डिग्री हो ना स्टुटेंट किस तरह से दो करेंगे है तो स्टेप्स अफ कंस्ट्रक्शन फर्स द्रॉए चर्किल ऑफ रेडियस 5 सेंटीमेटर विच सेंटर ओ नो ड्रॉए एनि डामेटर लिया सेंटर रो के थू एंड्ड रेडियस ओम सच देट एंगल टेंजेंट क्या होती है रेडियस पर पर्पेंडिकुलर होती है सिंस टेंजेंट इस पर्पेंडिकुलर तुदा रेडियस अट पॉंट अफ कॉंटेक्ट यह थूरम भी हमने पड़ी थी कर दिया नो वीविल गट टेंजेंट घयुए एक पडाय को मिल गई न पकॉंट M पर अब स्टुएंट सेम अपर एक पर पर्पेंडिकुलर टॉ करेंगे और वो अमें शेकंड अंजेंट देगा, so draw perpendicular at point A and we will get tangent PQ at point A draw this 90 degree के angle बना के perpendicular draw कर दिया, now this is PQ, now PQ और XY student यह intersect किस पर करेंगे हम इस point को B ले ले लेते हैं now both tangent intersect at point B and inclined to each other at 60 degree, यह angle कितना होगा, angle AB M 60 degree होगा क्यासे होगा है, student इसकी explanation बताता हूं now concentrate of quadrilator AMO, इस पर concentrate कीजी angle OAB यह 90 degree का होगा क्योंकि radius tangent पर perpendicular again angle OMB, यह भी 90 degree होगा क्योंकि radius जो है वो tangent पर perpendicular होता है अब बचे angle आपके ABN और angle AON इन दोनों का sum 180 degree होगा क्योंकि 90 और 90 तो student बाकी दो यह होगा है angle OM की बात करें तो student यह कितना होगा है 120 degree होगा क्योंकि इसका linear pair यह बराबर वाला 60 degree है angle MOC और MOC प्लस MOE यह दोनों 180 है यह दोनों 180 है तो इस विल एक्वल तो 120 degree और यह 120 degree है तो student यह सामने वाला अग्ल ABN कितना होगा 180 मानेस 120 क्योंकि दोनों का sum 180 degree है यह दोनों का sum 180 degree है झाल झाल